नमस्कार दोस्तों 2021 के बोर्ड एग्जाम्स के लिए हमारा चैप्टर 12 के इंपोर्टेंट क्वेश्चंस हमारे, जो बोर्ड परीक्षा में पूछे गए हैं 2011 में 16 में 19 में और 18 में। एक क्वेश्चन ये है और दूसरा क्वेश्चन हमने लिया है ये। तो ये दोनों क्वेश्चन हमने इस मॉडल पेपर से लिए हैं, जो है 2021 के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट मास्टरमाइंड का क्वेश्चन बैंक है। तो इन दोनों क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं और ऐसे ही क्वेश्चन बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। तो देखते हैं इसको हमें कैसे सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन हमें क्या दिया हुआ है? क्वेश्चन दिया है भुजा चार सेंटीमीटर वाला वर्ग, यानी कि चार सेंटीमीटर भुजा का एक वर्ग है। ये जो वर्ग है, इसकी जो भुजा है वो प्रत्येक भुजा चार सेंटीमीटर है। तो एक वर्ग के प्रत्येक कोने से एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त का एक चतुर्थांश काटा गया है, यानी कि ये चतुर्थांश काटा गया है, ये ये चार चतुर्थांश है, प्रत्येक कोने से एक काटा गया। जो इसकी त्रिज्या है वो हमारी है एक सेंटीमीटर, तो हम पहले लिख लेते हैं, ठीक है, काटा गया है। तथा बीच में दो सेंटीमीटर व्यास का एक वृत्त भी काटा गया है, दो सेंटीमीटर व्यास है इसका, ठीक है, इसका जो व्यास है वो दो सेंटीमीटर है, तो त्रिज्या कितनी होगी, एक सेंटीमीटर। ऐसे इसका ये त्रिज्या है ही, ये हमारी एक सेंटीमीटर है, ये भी दी हुई है, ठीक है, दी है। तो वर्ग के शेष भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब वर्ग के शेष भाग का क्षेत्रफल कैसे ज्ञात करोगे? आपको करना क्या है, इस वर्ग का निकालना है, जिसमें ये लाइन लाइन डॉट डॉट है, रंग भरा हुआ है, इसका क्षेत्रफल निकालना है। आप क्या करोगे, सबसे पहले वर्ग का निकालोगे, उस वर्ग में से इस गोले का और ये, यानी गोले का और ये चार चतुर्थांश को जोड़ो और जो आए इन, इनको जोड़ के, यानी कि एक दो तीन चार पाँच, इन पांच भाग को जोड़ के जो आएगा वो इस वर्ग में से घटा दोगे तो ये वाला निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम चतुर्थांश के लिख लेते हैं, चतुर्थांश ये हमारा है, ठीक है, चतुर्थांश, इसके लिए हमारी त्रिज्या कितनी है, आर बराबर एक सेंटीमीटर, ठीक है। अब वृत्त, वृत्त के लिए भी आर बराबर जो है वो एक सेंटीमीटर है, दो सेंटीमीटर व्यास है, वो भी हमारा एक सेंटीमीटर है, ठीक है। अब वर्ग के लिए, वर्ग की भुजा, वर्ग की भुजा जो है हमारी वो चार सेंटीमीटर है। अब हमें निकालना है छायांकित भाग का क्षेत्रफल, ठीक है, शेष भाग का। तो हम निकालेंगे शेष भाग का क्षेत्रफल बराबर, हम लेंगे वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल माइनस, इसमें से माइनस कर देंगे क्या, इस वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल प्लस, और जोड़ देंगे उसमें चार चतुर्थांश का क्षेत्रफल, तो चार चतुर्थांश का क्षेत्रफल। ये हमारा सिंपल हो गया क्वेश्चन बिल्कुल, यानी कि हमें जो इस वर्ग में से इन चार, इसको वृत्त को और चार चतुर्थांश को जोड़ के घटाना है। तो लगाएंगे इसमें वर्ग का क्षेत्रफल हमारा क्या होगा, भुजा का स्क्वायर ठीक है, माइनस वृत्त का होता है हमारा पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर स्क्वायर और ये प्लस चार गुणा चतुर्थांश का होता है एक बटे चार पाई आर स्क्वायर, चार से चार कैंसिल, तो ये बचेगा हमारा बराबर भुजा का स्क्वायर, भुजा कितनी है हमारी चार, चार का वर्ग माइनस पाई आर स्क्वायर बाईस बटे सात गुणा आर कितनी है, दोनों की एक है, इसकी भी एक है, प्लस बाईस बटे सात पाई का मान और आर जो है दोनों की एक एक है, तो चार चौक सोलह माइनस बाईस बटे सात एकन ये हमारा बाईस बटे सात हो जाएगा, प्लस ये भी बाईस बटे सात, तो बराबर सोलह माइनस बाईस बाईस चवालीस बटे सात। इसका एलसीएम लेंगे हम, सात आएगा, यहाँ पे एक मान लेंगे, एक से सात में भाग करेंगे, सात की सोलह से गुणा सोलह सत्ते एक सौ बारह माइनस में सात से भाग करेंगे एक और एक की चवालीस में गुणा बराबर में बारह में से चार गए आठ, दस में से चार गए छः, अड़सठ बटे सात सेंटीमीटर स्क्वायर जो है हमारा इसका क्षेत्रफल आ जाएगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन था, ठीक है, चार मार्क्स में आया हुआ है दो हज़ार ग्यारह, सोलह, उन्नीस और अट्ठारह में, तो हमने किया कुछ नहीं है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है इसमें, ठीक है, आराम से आप कर दो इस बार, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या उतार लीजिएगा, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, हमारा लास्ट क्वेश्चन है ये दूसरा वाला। तो दी गई आकृति में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। अब छायांकित भाग हमारा ये वाला, अब कैसे निकालोगे भाई, तो इसमें दिया है तो उन्नीस और बीस में आया हुआ है, पी क्यू जो है वो चौबीस सेंटीमीटर है, पी क्यू ये चौबीस है और पी आर सात है, पी आर ये सात है। अब हमें इसके लिए चाहिए क्या, ये अर्धवृत्त है, तो हम अर्धवृत्त में से, अर्धवृत्त में से इस त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा देंगे तो ये आ जाएगा रंग वाला छायांकित। अब त्रिभुज के लिए पाई आर स्क्वायर चाहिए, तो पाई तो पता है बाईस बटे सात, आर जो है वो हमारी है ओ क्यू। अब ओ क्यू कैसे निकलेगी, ओ क्यू तब निकलेगी जो हमारी क्यू आर आएगी, ठीक है, ओ क्यू मिल रही हमारी क्यू आर आएगी। अब क्यू आर कैसे आएगी, तो आपको याद होगा त्रिभुज वाले पार्ट में, वो वृत्त वाले में, कि वृत्त के अंदर जो अर्धवृत्त के अंदर बना कोण समकोण होता है, ये अर्धवृत्त है, ये जो कोण बन रहा है ये हमारा समकोण है, ठीक है। तो समकोण के सामने वाला कर्ण हो गया, ये आधार हो गया और ये लंब हो गया। लगा दो सूत्र वाला आधार पाइथागोरस पर में, और ये निकाल लो यहाँ से क्यू आर। जब क्यू आर निकाल लोगे तो यहाँ से ओ क्यू जो है त्रिज्या आ जाएगी, ठीक है। हम लिखेंगे त्रिभुज पी क्यू आर में, त्रिभुज पी क्यू आर में पाइथागोरस प्रमेय से ये होगा हमारा क्यू आर का स्क्वायर बराबर पी क्यू का स्क्वायर प्लस पी आर का स्क्वायर। तो क्यू आर का स्क्वायर, क्यू आर का स्क्वायर क्या है, क्यू आर का स्क्वायर बराबर पी क्यू, पी क्यू हमारा चौबीस प्लस पी आर है सात, क्यू आर का स्क्वायर बराबर चौबीस का स्क्वायर पाँच सौ छिहत्तर प्लस सात सत्तर उनचास। तो क्यू आर जो होगा वो आ जाएगा अंडर रूट में, इसको जोड़ो छः सौ पच्चीस, नौ छः पंद्रह, एक हज़ार पाँच सौ बारह, एक पाँच छः, तो क्यू आर जो छः सौ पच्चीस जो है वो पच्चीस का वर्ग है। तो क्यू आर जो है हमारा पच्चीस सेंटीमीटर आ गया, ये क्यू आर। अब ये इसकी त्रिज्या है तो ये होगी हमारी पच्चीस बटे दो, ठीक है। अब हम निकालेंगे अर्धवृत्त के लिए, अर्धवृत्त के लिए जो आर होगी वो होगी हमारी पच्चीस बटे दो सेंटीमीटर। अर्धवृत्त का क्षेत्रफल निकाल लो, निकाल लेंगे, ठीक है। अब इस वृत्त के लिए, ये अर्धवृत्त के लिए हो गया और ये समकोण त्रिभुज के लिए, ठीक है। समकोण त्रिभुज पी क्यू आर में आधार कितना हमारा पी आर है और ऊंचाई ये है, आधार बराबर सात सेंटीमीटर और ऊंचाई बराबर चौबीस सेंटीमीटर, ठीक है। अब निकालेंगे कैसे हम छायांकित भाग का क्षेत्रफल, हम लिख देंगे छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर, इसको हम निकालेंगे अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, इस अर्धवृत्त का क्षेत्रफल माइनस समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो ये आ जाएगा अर्धवृत्त का क्षेत्रफल माइनस समकोण त्रिभुज पी क्यू आर का क्षेत्रफल, ठीक है। अर्धवृत्त का सूत्र लगाओ, एक बटे दो गुणा पाई आर स्क्वायर माइनस समकोण त्रिभुज का एक बटे दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, तो एक बटे दो दोनों में, ठीक है। और पाई जो है वो बाईस बटे सात, और आर जो है अभी आइए पच्चीस बटे दो स्क्वायर है तो दो बार, माइनस एक बटे दो, आधार हमारा सात है और ऊंचाई हमारी है चौबीस, ठीक है। दो से काट दिया बारह बार, दो से काट दिया ग्यारह बार, तो ये जो है हमारा बच जाएगा पच्चीस पच्चीस गुणा छः सौ पच्चीस गुणा ग्यारह बटे सात दूनी चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस माइनस बारह सत्ते चौरासी। अब हम क्या करेंगे, गुणा करेंगे इसकी ग्यारह के पाँच से, ग्यारह पंजे पचपन, पाँच हासिल, ग्यारह दूनी बाईस और पाँच सत्ताईस, दो हासिल, ग्यारह तीन छियासठ और दो अड़सठ बटे में अट्ठाईस माइनस का चौरासी बटे एक भिन्न बन गई, एलसीएम तो अट्ठाईस आएगा, अट्ठाईस से अट्ठाईस कैंसिल, एक की गुणा अड़सठ पिछहत्तर माइनस एक से हम करेंगे अट्ठाईस को भाग अट्ठाईस की गुणा चौरासी में, अट्ठाईस की गुणा चौरासी, चार अट्ठे बत्तीस, चार दूनी आठ, नौ दस ग्यारह, आठ अट्ठे चौंसठ, छः हज़ार आठ दूनी दस, आठ दूनी सोलह और छः बाईस, दो तो तेईस बावन। अब इसमें से इसको घटा दो, बराबर पाँच में से दो गया तीन, सात में से पाँच गया दो, आठ में से तीन गया पाँच और छः में से दो गया चार सेंटीमीटर स्क्वायर जो है छायांकित भाग का क्षेत्रफल आ चुका है, ठीक है। ये रफ काम था, इसको काट दिया। तो इस तरीके से हमारे दो क्वेश्चन थे, बहुत इजी तरीके से क्वेश्चन हुए हमारे, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन आपको पक्के कर लेने हैं, तो आराम से आपको समझ में आ गए होंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.